सो हेलो एवरीवन, तो आप में से काफ़ी लोग ऐसे यहाँ पे जिनने CSIR SO या फिर ASO का फॉर्म भरा हुआ था, तो उसकी एग्जाम डेट्स आ चुकी हैं। तो आप में से मतलब बहुत लोग रोज़ डेली पूछते थे कि सर क्या होगी एग्जाम डेट और कब क्या दोनों पेपर वन पेपर टू साथ में होंगे, वो आप लोगों की क्वेरी थी। तो यहाँ पे साफ साफ देख लीजिए और क्या आपकी स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए अभी लास्ट के जो जितने दिन बचे हैं वो भी अभी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं साफ साफ कि section officer and assistant section officer का स्टेज वन एग्जामिनेशन की अगर हम बात करें, स्टेज वन ये होगा आपका पाँच फरवरी से लेकर बीस फरवरी के बीच में, यानी पंद्रह दिन एग्जामिनेशन चलेगा। Reporting time for the paper one यहाँ पे आप देख सकते हैं साढ़े आठ बजे रिपोर्ट करना है। एग्जाम शुरू होगा दस बजे से बारह बजे तक एग्जाम चलेगा। पेपर टू आपका रिपोर्टिंग टाइम है डेढ़ बजे, बट एग्जाम टाइम है तीन से लेकर साढ़े पाँच के बीच में। यानी कि इससे चीज़ ये बात साफ हो जाती है कि paper one and paper two both will be conducted on same day. अब क्योंकि दोनों सेम डे पे होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि मल्टीपल शिफ्ट्स ऑर्गेनाइज करना यहाँ पे पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो एक शिफ्ट में ही आपका एग्जाम होगा, पाँच को जो स्टार्ट है और बीस तक जो चलेंगे, इसीलिए थोड़ा सा लंबे ड्यूरेशन में ये एग्जाम जो है चलेगा। बट यहाँ पे भी एडमिट कार्ड्स नहीं आए हैं। Admit cards of examination for the above mention post will be made available on the CSIR website at least ten days prior to the start of examination mentioned above. यानी कि आपका एग्जाम एग्जैक्टली किस डेट पे है, कहाँ पे है, वो आपको दस दिन पहले पता चलेगा। ठीक है, तो यहाँ से ये बात साफ हो जाती है क्योंकि कंसिडरिंग कि आज सेवनटीन्थ जनवरी है, तो आप ये मान के चलिए आपके पास, आप यही कंसिडर करिए कि आपका जो एग्ज़ाम है वो फिफ्थ को ही है। ठीक है, तो आप पंद्रह दिन का यहाँ पे एक अपने माइंड में रखिए। वैसे क्योंकि अगर मान लो आपका एग्ज़ाम बीस को है तो फिर आपके पास एक्स्ट्रा दिन है। ठीक है, रफली अगर देखें तो एक महीना हो जाता है आपके पास। लेकिन आप यही मान के चलिए कि रफली आपके पास पंद्रह से बीस दिन है, not more than twenty days. उस हिसाब से अपनी स्ट्रैटेजी आप बनाइए। एंड जो पेपर टू में कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो अनकन्वेंशनल सब्जेक्ट्स हैं, जैसे एसएससी जैसे स्टूडेंट्स के लिए, यूपीएससी वाले भी इस एग्जाम में बैठेंगे नो डाउट, ठीक ठीक है, तो उन्होंने एथिक्स वगैरह थोड़ा पढ़ रखा होता है। तो यहाँ पे मैं हवा नहीं क्रिएट करना चाहता हूँ कि एथिक्स कोई, देखिए वहाँ पे एथिक्स आता है मेंस में लिखने के लिए सब्जेक्टिव होता है, बट यहाँ पे ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में होगा। ठीक है, वहाँ पे आपको एक ऑप्शन टिक करना है। तो बस आपको एक जनरल अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स की, एथिक्स एंड गवर्नेंस की। तो उसके लिए अगर आपने बिल्कुल भी अभी नहीं पढ़ा है तो इन लास्ट के टाइम पे आप ये काम कर सकते हैं, मतलब खुद के लिए एक टाइम, इस जो लास्ट का टाइम है उसमें ये मेरी तरफ से आपको एडवाइस रहेगी कि जैसे आपने कुछ किया नहीं है तो बजाय कि इस चीज़ को सोचने में ये आएगा यूपीएससी वाले सही कर लेंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, बजाय इस टाइम को आप कहीं से भी देखो, स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर सोर्स क्या होना चाहिए। वैसे मैं देखो पढ़ाने को तो मैं अभी पढ़ा सकता हूँ एथिक्स एंड गवर्नेंस, ठीक है, because मैंने पढ़ रखी है इस वजह से, लेकिन मेरे पास अभी उतना टाइम है नहीं, तो टाइम कंस्ट्रेंट की वजह से वो नहीं करवा सकता हूँ अभी मैं। लेकिन जहाँ से भी आप मल्टीपल, क्योंकि ये तो मैं पक्का श्योर हूँ कि मल्टीपल चैनल्स आपको मिल जाएंगे या फिर मल्टीपल सोर्सेज आपको मिल जाएंगे, बुक्स जो भी हो आपका, तो उन मल्टीपल सोर्सेज से आप थोड़ा सा देख लो। I hope अभी तक आपने डिसाइड कर लिया होगा।
और डिसाइड कर लो कि कौन सा आपको ठीक समझ में आ रहा है और कौन थोड़ा एग्जाम पर्सपेक्टिव से चीज़ें पढ़ा रहा है। तो उससे आप अच्छे से उसको एकदम टाइम बाउंड मैनर में उसको टू एक्स स्पीड पे लगा के, ऐसे नहीं आराम आराम से सारी चीज़ें हो रही हैं, एकदम पेन एंड पेपर लेके उसको एकदम टाइम बाउंड मैनर पे एकदम खटखट सारी चीज़ें उसको पन्नों में उतार देनी है। फिर आपको उन पन्नों से या फिर उन जो आपके नोट्स हैं उन्हीं से रिवाइज़ करना है। फिर आपको बार बार वीडियोज़ देखने की ज़रूरत ना पड़नी चाहिए। लास्ट टाइम पे सिर्फ आप बार बार जितना रिवीजन पे फोकस कर सकते हैं चीज़ों को उतना रिवीजन पे फोकस करें। और ये जैसे कि अनकन्वेंशनल सब्जेक्ट्स हैं, management principles, ethics and governance, इसको लेके अगर आपने बिल्कुल भी हवा नहीं है तो उसको हवा बनाइए, नहीं तो फिर वहाँ पे कुछ हवा आपको लगेगी नहीं, क्योंकि वो आसान क्वेश्चंस होंगे। लेट मी टेल यू, ऐसे कोई एथिक्स एंड गवर्नेंस और ये सब अगर नए सब्जेक्ट हैं that doesn't mean difficult subject है। बड़ा इंटरेस्टिंग लगेगा अगर आपने पढ़ा होगा आप में से कुछ लोगों ने, तो उसको इंटरेस्टिंग बना के उसको पढ़िएगा थोड़ा सा और उसको टाइम बाउंड मैनर पे कि भाई अगले आने वाला जो वीक है या फिर अगले वाले तीन चार दिन है, फिर संडे तक मुझे पूरा ये ख़त्म कर लेना है। उसको एकदम आपको लगता है कि नहीं इतना टाइम लगेगा कि मुझे इसमें पाँच दिन लग जाएगा, तो उसके लिए आप चार दिन का बनाइए, ठीक है, कि मुझे तीन दिन का बनाइए, तो लेकिन टाइम होना चाहिए आपके कंस्टेंट, और हर चीज़ के लिए टाइम कंस्टेंट होना चाहिए। जो भी आप चीज़ें पढ़ रहे हैं कि भाई रिवाइज़ करना है तो अगले दो घंटे में पूरा रिवाइज़ कर लेना है। आपको लगता है दो घंटे में होगा तो उसको डेढ़ घंटे का बनाओ, ठीक है, और उसको थोड़ा सा पुश करके करो। और लास्ट टाइम में जो भी यहाँ पे मोमेंटम बना लेगा और उसको कैरी कर लेगा एग्जाम तक, तो डेफिनेटली उसमें हेल्प मिलेगी आपको। और पेपर वन और पेपर टू का नहीं हुआ तो सेपरेट स्ट्रैटेजी तो मेरे हिसाब से क्या ही काम आएगी ज़्यादा, तो वही कि आप कितना पढ़ते हैं चीज़ों को और कितना रिवाइज़ करते हैं। और बाकी मैंने बता दिया कि किसी भी चीज़ को छोड़िएगा मत, क्योंकि जो आसान क्वेश्चन है जो सबसे बन रहे हैं वो आपसे बनने चाहिए, तो छोड़िएगा मत किसी चीज़ को, ठीक है। हाँ, ज़्यादा मत पढ़िएगा, लेकिन कोई ऐसा सब्जेक्ट ना होना चाहिए इसमें तो हमें पता ही नहीं होता क्या ही है, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे। बाकी तो आपका क्या राय है वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। धन्यवाद।